अगर आप फेसबुक के जरिए दोस्त बनाकर किसी से प्यार करते हैं तो आज सावधान रहें, क्योंकि कुछ युवा महिलाओं से दोस्ती करते हैं और फेसबुक दोस्ती के जरिए उनसे प्यार करते हैं। शादी का लालच दिखाओ, वे फिर सब कुछ लूटने के बाद शादी करने के लिए ब्लैकमेल करते हैं या मना करते हैं। ऐसा ही एक प्रकार हाल ही में सामने आया था। फेसबुक फ्रेंड द्वारा प्रेम जाल में फंसाकर एक महिला का बलात्कार किया गया। सूत्रों के अनुसार कई युवा अक्सर टिप्पणी करते हैं और फेसबुक पर युवा महिलाओं या लड़कियों की तस्वीरें पसंद करते हैं। वे फिर फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते हैं। इसके बाद वे मोबाइल नंबर प्राप्त करते हैं और अक्सर प्यार भरे संदेश भेजते हैं। वे गलतियां करके अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने की कोशिश करते हैं। इसी तरह की एक घटना में गिट्टी खदान में रहने वाली एक 32 वर्षीय महिला ने फेसबुक पर हरियाणा सरकार के एक अधिकारी विनोद सिंह लक्ष्मण सिंह राठी से मुलाकात की। उन्होंने महिला के बारे में सभी सवाल पूछे। वह एक विधवा थी और उसका छह साल का एक बेटा था। विनोद ने पिछले दो वर्षों से फेसबुक पर एक विधवा के साथ दोस्ती का लाभ उठाया था। वह नागपुर आया और उसके साथ लगातार यौन संबंध बनाए। अपने घर जाने के लिए उसने अपने माता-पिता और रिश्तेदारों से मुलाकात की और शादी करने के लिए अपनी तत्परता दिखाई। 19 जनवरी 2020 को उसने हरियाणा का दौरा किया। वह उसे घर ले गई और उसे अपने माता-पिता से मिलने के लिए कहा। हालांकि उसने उसे टाल दिया और उसे होटल में रखा। कुछ दिनों बाद जब उसने फिर से शादी के लिए कहा तो उसने इनकार कर दिया। महिला की शिकायत पर बलात्कार का मामला दर्ज किया गया था। यह सब सिर्फ फेसबुक पर हुई एक दोस्ती की वजह से हुआ। बड़ी संख्या में लड़कियां और महिलाएं हैं जो पारिवारिक समस्याओं के कारण अकेलापन महसूस करती है। यह देखा गया है कि लड़कियां अक्सर भावनात्मक आधार के लिए इस तरह के भ्रम का शिकार हो जाती है। इस बात का ख्याल रखें कि अपना फेसबुक अकाउंट लॉक रखें। किसी अजनबी के फेसबुक फ्रेंड रिक्वेस्ट को स्वीकार न करें। व्यक्ति की प्रोफाइल की पुष्टि करें। आपसे मित्रों से संबंधित व्यक्ति से पूछताछ करें। लालच और भ्रम के शिकार न हो। किसी भी प्रकार की व्यक्तिगत जानकारी साझा न करें। साइबर अपराधी फेसबुक पर लड़कियों के नाम से फर्जी अकाउंट खोलते हैं। लड़कियां फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजकर चैट करती है, निजी मामलों को साझा करती है, निजी तस्वीरें, निजी संबंधों की जानकारी या बॉयफ्रेंड के बारे में तस्वीरें भेजती है। इसका फायदा उठाकर फोटो वायरल करने की धमकी दी जाती है और भौतिक संपर्क या फिरौती की मांग के प्रकार उभरते हैं। साइबर पुलिस को रिपोर्ट करने से न डरे। ऑनलाइन प्यार के जाल में न पड़े। किसी अजनबी के बहकावे में न आए। प्रोफाइल को फेसबुक पर लॉक रखें। फ्रेंड के अनुरोध को स्वीकार करने से पहले व्यक्ति को सूचित किया जाना चाहिए। यदि अक्सर वह टेक्सटिंग कर रहा हो तो उसे सीधा ब्लॉक करें। अगर कोई सोशल मीडिया का इस्तेमाल ब्लैकमेल या फिरौती मांगने के लिए कर रहा है तो साइबर पुलिस को उसकी सूचना देने से न डरें। शिकायत को गंभीरता से लेते हुए शिकायतकर्ता लड़कियों के नाम गुप्त रखकर आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
जी, साइबर क्राइम के बारे में थोड़ा जनता को ज़्यादा सीरियस होना ज़रूरी है और अलग अलग तरह के साइबर क्राइम हो रहे हैं, जिसमें कि अगर उसको ब्रॉडली कैटेगराइज किया जाए तो उसको हम आइडेंटिटी थेफ्ट बोल सकते हैं, साइकोलॉजिकल ट्रिक्स बोल सकते हैं, जिसमें कि phishing, vishing, cyber stalking, cyber bullying आ सकता है। सोशल मीडिया फ्रॉड्स, जिसमें कि sympathy frauds, romance frauds, credit debit card frauds ये आता है। फिर ऑनलाइन बैंकिंग फ्रॉड्स, जिसमें कि अलग अलग टाइप के मोडस ऑपरेंडी का इस्तेमाल करके आपके अकाउंट में से पैसा चुराया जा सकता है। और उसके बाद कंप्यूटर या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स पे साइबर वायरस अटैक, ये ब्रॉडली साइबर क्राइम का कैटेगराइजेशन हो सकता है। लेकिन जैसे कि आपने अभी बोला कि फेसबुक के ऊपर दोस्ती करके एक दूसरे के साथ जान पहचान बढ़ा के थोड़ा अलग अलग टाइप के क्राइम्स भी हो रहे हैं। तो मेरी जनता को रिक्वेस्ट है आपके माध्यम से कि आप इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सतर्क रहिए। हम सबको पता है कि internet has have become an essential ingredient and mandatory part of everybody's life today. हमको अगर ऑनलाइन बैंकिंग करना है तो इंटरनेट ज़रूरी है, हमको शॉपिंग करना है तो इंटरनेट ज़रूरी है, कोई चीज़ खरीदना कोई चीज़ बेचना है तो इंटरनेट ज़रूरी है, कोई एजुकेशन लेना है तो हमको ऑनलाइन ही आजकल लिए जाती है, क्योंकि कोविड पेंडेमिक की वजह से स्कूल्स और कॉलेजेस बंद है। हमको अगर हेल्थ रिलेटेड कोई फैसिलिटी या जानकारी चाहिए तो भी हमको इंटरनेट का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। हमको कम्युनिकेशन, जो कि इंसान का सबसे बड़ा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, उसके लिए भी व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम इसके जैसे माध्यमों का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। And last but not the least, हमको हमारा लाइफ पार्टनर ढूंढने में भी मैट्रिमोनियल वेबसाइट्स के ज़रिए शादी के लिए पार्टनर ढूंढने के लिए भी इंटरनेट की ज़रूरी है। इसका मतलब ये है कि अगर इंटरनेट हमारे जीवन का अविभाज्य अंग बन चुका है तो हम सबके लिए साइबर सिक्योरिटी क्या होता है, इंटरनेट के इस्तेमाल करने के तरीके क्या होते हैं, उसके dos and don'ts, rights and wrongs, positives and negatives, pros and cons, सब चीज़ें जानना हमारे लिए ज़रूरी है। तो मैं आपके माध्यम से जनता को रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि हमारे आदरणीय पुलिस आयुक्त श्री अमितेश कुमार सर, हमारे crime additional CP crime mister Sunil Phulari sir, हमारे DCP crime mister Vivek Masal sir, EOW Nurul Hasan sir, Rajmane sir, जो भी सीनियर ऑफिसर्स हैं उसके बारे में बहुत ज़्यादा सीरियस है। उन्होंने हमको एक प्लान दिया है जिसके तहत कि कैसे हम साइबर क्राइम को प्रिवेंट करें, कंट्रोल करें, रजिस्टर करें, इन्वेस्टिगेट करें, डिटेक्ट करें और कन्विक्ट करें। इसके बारे में पुलिस बहुत ज़्यादा मेहनत ले रही है। मेरी आपको रिक्वेस्ट है कि अगर आप कोई भी ऐसा क्राइम टालना चाहते हो तो उसका सबसे बढ़िया तरीका है अवेयरनेस। हम अभी तक साइबर पुलिस स्टेशन नागपुर की तरफ से कम से कम 100 वेबिनार्स अलग-अलग मीडिया प्लेटफॉर्म पे वर्चुअल वेबिनार्स ले चुके हैं, जिसमें कि हमने ये सब चीज़ें बहुत डिटेल में डिस्कस की है। मेरी जनता को रिक्वेस्ट है कि आप यूट्यूब पे, फेसबुक पे जाके साइबर पुलिस स्टेशन नागपुर द्वारा जो भी वेबिनार्स इसके बारे में पब्लिश हुए हैं, रिले टेलीकास्ट हुए, उसको प्लीज़ देखने की कोशिश कीजिए, ताकि आपके बहुत सारे सवालों का जवाब उसमें मिल जाएगा। जहाँ तक फेसबुक के माध्यम से क्राइम को रोकने का सवाल है, तो मेरी जनता को रिक्वेस्ट है कि आप अननोन व्यक्ति के साथ फ्रेंडशिप मत कीजिए, ना तो उसको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिए, ना उसकी फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कीजिए। आप ये समझते हो कि जिसका डीपी है या प्रोफाइल पिक है उस व्यक्ति के साथ शायद आप कम्युनिकेट कर रहे हो, बट हमेशा ऐसा नहीं होता है। बहुत सारे अकाउंट्स फेक अकाउंट्स भी होते हैं और आपको लगता है उस व्यक्ति के साथ आपका कम्युनिकेशन नहीं हो सकता है, कभी-कभी ऐसा होता है। तो प्लीज़ आप वेरीफाई कीजिए, आपके सोशल मीडिया के एक्सेस को कंट्रोल कीजिए, उसको प्राइवेसी दीजिए, उसको सिक्योर कीजिए। इसमें अलग-अलग ऐप्स है, आपका फ्रेंड लिस्ट, आपके फ़ोटोज़, आपके वीडियोज़, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया पे अगर ज़रूरी नहीं है तो आप प्लीज़ मत पोस्ट कीजिए, because it may be misuse. आप कोई भी फ्रॉड, फाइनेंशियल फ्रॉड टालने के लिए आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन मत दीजिए। आपका पासवर्ड, आपका अकाउंट नंबर, आपका पिन नंबर, आपका सीवीवी नंबर, आपका जो भी इम्पोर्टेंट जानकारी जो आपके पास प्राइवेटली होनी चाहिए उसको आप पब्लिश मत कीजिए। और जनता को मेरी रिक्वेस्ट है कि नागपुर पुलिस आपकी जान और माल की रक्षा के लिए, आपको साइबर क्राइम से बचाने के लिए कटिबद्ध है। इसमें हम, हमारे सीनियर ऑफिसर्स, हमारे आ, सभी कर्मचारी बहुत मेहनत ले रहे हैं, बट जब तक जनता इसके बारे में अवेयर ना हो तब तक इस क्राइम को रोकना बहुत डिफ़िकल्ट है। स्वार्थ, लालच, लोभ, मोह, मत्सर, माया, ये शायद इंसान की फितरत होती है, बट बहुत सारे क्राइम्स इसकी वजह से होते हैं। लॉटरी फ्रॉड में आपको एक मैसेज आ जाता है कि आपको 50 लाख 1 करोड़ का लॉटरी मिला है। आप ये भी नहीं सोचते हो कि मैंने लॉटरी का टिकट खरीदा नहीं, फिर मुझे लॉटरी कैसे मिलेगी, पैसा कैसे मिलेगा। फिर भी आप आपके अकाउंट से किसी अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र किया जाता है और अल्टीमेटली आपका चीटिंग किया जाता है। तो मेरी आपको रिक्वेस्ट है कि आप ऐसे गलत मैलिशियस ईमेल्स या फेक मैसेजेस या कॉल्स को रिस्पॉन्ड मत कीजिए। अगर कोई ऐसा मेल या कॉल आता है तो इमीडिएटली आप साइबर पुलिस स्टेशन पे कंप्लेंट कीजिए। महाराष्ट्र साइबर का साइबर सेल है जिसमें कि आप ऑनलाइन कंप्लेंट कर सकते हो। N C C R P national cyber crime reporting portal, इसके ऊपर भी जाके आप ऑनलाइन कंप्लेंट कर सकते हो। एक टोल फ्री नंबर आपको दे रहा हूँ, one eight double zero double one four nine four nine. इसके ऊपर आप ऑन कंप्लेंट भी कर सकते हो, आपको पुलिस स्टेशन में भी जाने की ज़रूरत नहीं है। और जिस किसी माँ बहन के बारे में अगर भगवान ना करे कोई गलत घटना होती है तो उस माँ बहन बेटी को अपना नाम भी उजागर करने की ज़रूरत नहीं है। अननोन यूनानिमस कंप्लेंट भी की जा सकती है। आपकी हर कंप्लेंट के ऊपर पुलिस अपनी कार्रवाई करेगी। बस आपको अलर्ट रहना है। सभी बातें, जो जो बातों से साइबर क्राइम हो सकता है उनसे आपको बचना है और ये अवेयरनेस ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाना है। Thank you.